प्यारे दर्शकों, क्या कार्तिक पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण लगने वाला है? अगर लगेगा, क्या है इसकी टाइमिंग बताएंगे आपको इसमें पूरी जानकारी, क्या करना होगा चंद्र ग्रहण के दौरान, क्या नहीं करना होगा, क्या वाकई में चंद्र ग्रहण लगने वाला है, पूरी जानकारी बताएंगे। तो बहुत से लोग कमेंट में बार-बार पूछ रहे हैं, यह प्रश्न कर रहे हैं कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण लगने वाला है, पूरी जानकारी आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और यह जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि यह जानकारी सभी को मिल सके। तो आपको बता दें कि अभी यहाँ पर सूर्य ग्रहण और ना ही चंद्र ग्रहण लगने वाला है। बात करें चंद्र ग्रहण की तो यह चंद्र ग्रहण 2024 में लगने वाला है। क्या है इसकी डेट और चंद्र ग्रहण के दौरान क्या करें क्या ना करें, बताएंगे पूरी जानकारी। तो कितने ग्रहण लगने वाले हैं, तो नए साल यानी 2024 में कितने ग्रहण लगने वाले हैं और सूतक काल मान्य है या नहीं, आइए जानते हैं वीडियो में। तो मौजूदा साल यानी कि साल 2023 में दो सूर्य ग्रहण और दो चंद्र ग्रहण लगे। अब नए साल के शुरू होने में थोड़ा ही वक्त बचा है। नए साल में भी सूर्य और चंद्र ग्रहण भरपूर होंगे। शुरुआत चंद्र ग्रहण के साथ ही होंगे। इस ग्रहण के बाद नया साल सूर्य ग्रहण दिखेगा। एक के बाद एक ऐसे ग्रहण अगले साल पूरे चार बार होंगे। इन ग्रहण की तारीख कब होगी और सूतक काल क्या होगा, आइए जानते हैं सभी जानकारी। नए साल में ग्रहण 2024 यानी सोलर इक्लिप्स 2024। ज्योतिष के अनुसार अगले साल यानी कि साल 2024 में दो सूर्य ग्रहण लगेंगे, जिसमें से पहला सूर्य ग्रहण अप्रैल माह में होगा। यह दिन सोमवार का होगा और तारीख होगी 8 अप्रैल 2024। इसके बाद होने वाला अगला सूर्य ग्रहण 2 अक्टूबर साल 2024 में होगा। ये बात अलग है कि ये दोनों की सूर्य ग्रहण भारत में देखे नहीं जा सकेंगे और ना ही भारत में इसका सूतक काल मान होगा। अब बात करते हैं चंद्र ग्रहण की। नए साल का पहला चंद्र ग्रहण 25 मार्च 2024 और दूसरा चंद्र ग्रहण 18 सितंबर 2024 को होगा। सूर्य ग्रहण की तरह ये दोनों ग्रहण भी भारत में नहीं दिखाई देंगे, यानी इसका भी सूतक काल मान्य नहीं होगा। ग्रहण काल में क्या करें और क्या ना करें, तो ग्रहण में सूतक काल जब भी लगे तब मंदिर में देवी देवताओं को स्पर्श नहीं करते हैं। इस दौरान भोजन भी नहीं किया जाता है और क्रोध से भी दूर रहने की सलाह मिलती है। इस दौरान तुलसी के पौधे को भी स्पर्श करना वर्जित है। आप नुकीले और धार वाली चीज़ों से बचकर रहें। अब जानते हैं ग्रहण के दौरान क्या करना चाहिए। तो अब ग्रहण के दौरान मंत्रों का जाप करें। पानी के बर्तन में तुलसी डालकर रखें। गाय के लिए चारा, पक्षियों के लिए दाना और जरूरतमंदों को वस्त्र, अन्न और रुपयों का दान करना चाहिए। तो ये रही अहम जानकारी। लगातार जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।